शास्ति नगर सुपेला स्थित बीम शा हॉस्पिटल में रईवार को छाती एलर्जी, फेफडो और निंद्रा रोग से संबंदित समस्याओं के निराकरन को लेकर निशुल को स्वास्त शिविर आयुजित किया गया। शिविर में अस्पताल के डॉक्टर तनमय जैन ने मरीजों की जांच की और उपचार कर दवाई भी दी। शिविर का लाव आसपास के लोगों सहित अन्य छेत्रों से आये लोगों द्वारा उठाया गया। शिविर को लेका डॉक्टर तनमय जैन ने जानकारी दी। जी सर बताएंगे अज बीम सहां हस्पिटल में नेशुलक स्वाथ सिविर का आयोजन किया जाना है। जी अभी जिस तरीके से बारिश का मौसम चल रहा है, लगातार मौसम में काफी बदलाव हो रहा है। उसकी वज़र से काफी लोगों को वाइरल फीवर हो रहा है, उसमें से कई वक्ती कोरोना पॉजटिब में निकल रहा है और आम वाइरल फ्लू इंफेक्शन भी हो रहा है। साथी साथ इस मौसम के बदलाव की वज़र से जो भी अस्थमा, दमा के पेशेंट्स होते हैं, प्रॉंकैटिस के पेशेंट्स होते हैं, उनके लक्षणों में बढ़तरी हो जाती है, उनको दवाईयों को चेंज करने की जरूत पड़ती है, या फिर कुछ पेशेंट्स की असी भी नौबत आती है कि उनको भरती करने की नौबत आती है, जो पेशेंट्स रेगुलर अपना ट्रीटमेंट नहीं ले रहे हैं, वैसे पेशेंट्स में भरती करने की नौबत आ रहे हैं, इसलिए हमने स्वास्त शिविर लगवाया है, जो कि संडे के दिन हमने आमजन क ताकि लोग जो कि अन्ने दिनों में नहीं आपाते हैं अपने काम या किसी अपने काम काज की वज़ा से वो संडे के दिना करके स्वास्चिविर का लाग उठा सकें। करते हैं जैसे कि sleep related disorders, निद्र संबंधित बिमारियां जैसे कि कुछ लोगों को खर राटे आते हैं, रात भर नीद नहीं आती हैं, दिन भर जपकियां आती हैं या काम का आज में मन नहीं लगता हैं, पूरे focus और concentration के साथ जो लोग काम नहीं कर पाते हैं, ये इससे related समस्याओ का भी हम इलाज करते हैं, इसके अलावा हमारे पास respiratory ICU हैं, जिसमें critical patients का हम treatment करते हैं, हमारे hospital में ventilator से ले करके सारी सुध हैं, उप्लब हैं, इसमें critical से critical मरीज जो बाहर की जगां से आते हैं, उनका भी हम पूरी तरीके से treatment करते हैं। उठाया जा रहा है, सेकड़ो मरीज अस्पताल के स्वास्त शिवीर से लाभन्वित होकर स्वस्त हो चुके हैं। Grand Asian News के लिए संजय दुबे